ये वीडियो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 को लेकर हो रही बहस पर आधारित है। ये वीडियो विनय सर द्वारा ली गई क्लास का ही एक हिस्सा है। इस वीडियो में नए नागरिकता कानून को लेकर हो रही विशुद्ध राजनीति का जिक्र छात्रों की उत्सुकता बस किया गया है। इसका UPSC के सिलेबस से कोई खास ताल्लुक नहीं है।
अ, सर ये जो नागरिकता संशोधन विधेयक पे घमासान मचा हुआ है, क्या इसमें राजनीतिक कोई प्रेरणा है या राजनीतिक कोई एक तरीके की सियासत है या कुछ ऐसा?
देखिए, वैसे तो हर घटना जो होती है उसके पीछे कोई ना कोई राजनीति होती है। चूँकि हम लोग सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे सिलेबस में प्योर पॉलिटिकल घटनाओं को हम लोग शामिल नहीं करते हैं। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम हम पढ़ेंगे तो इस पर हमें फोकस क्या करना है कि इसके संवैधानिक पक्ष क्या है, यानी क्या ये जो कानून है वो संविधान के मूल ढांचे का विरोध तो नहीं करता या धर्मनिरपेक्षता की भावना के विरुद्ध तो नहीं है। और दूसरा पार्ट हमें ये सीखना है कि क्या इससे भारत बांग्लादेश संबंध पे, भारत पाकिस्तान संबंधों पे और भारत अफगानिस्तान संबंधों पे भी कोई प्रभाव पड़ेगा। और दूसरा, विश्व में भारत की छवि क्या माइनॉरिटी के सप्रेशन की छवि के रूप में तो नहीं प्रकट होगी। तो फोकस देखिए हमें यहाँ करना है, पर हम आपके लिए बता दे रहे हैं, इसको आप सिलेबस का पार्ट न मानिएगा। एक इसका समाजशास्त्रीय जो परिप्रेक्ष्य है राजनीतिक घटनाओं का, वो भी हम आपसे थोड़ा चर्चा कर ले रहे हैं, पर ये सिलेबस से इसका बहुत लेना देना नहीं है। जरा समझ लीजिए इसको थोड़ा सा। तो अगर हमें इस संपूर्ण राजनीति के समाजशास्त्र को समझना है तो दो चीज़ें, तीन चीज़ें हमें बल देना होगा। एक तरफ हमें समझना होगा कि अल्पसंख्यक समाज जो है उसकी सोच क्या है, उसका नज़रिया क्या है, वो क्यों इतना आक्रोशित हुआ है, वो क्यों यहाँ सड़कों पर पूरी तरह से उतर के आ गया है और ये लगभग लगभग पूरे भारत में धीरे धीरे फैलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ बहुसंख्यक समाज क्या सोच रहा है, वो इस घटना को कैसे देख रहा है, क्या उसे इस तरह देख रहा है कि लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम है, या ये देख रहा है कि अल्पसंख्यक कहीं ना कहीं हिंदुओं से घृणा करते हैं, कई उनकी सोच हो सकती है। और इन दोनों के संबंधों को देखते हुए राजनीतिक दलों की सोच क्या है, ये हमें समझना है। अगर हम ये समझ गए तो हम इस संपूर्ण घटना के समाजशास्त्रीय और राजनीतिक पक्ष को हम लोग क्या हो जाएंगे, समझ जाएंगे। पहले अल्पसंख्यक समाज की बात करते हैं, जरा देखते हैं अल्पसंख्यक समाज की सोच क्या है। अगर आप अल्पसंख्यक समाज को देखें तो भारत एकमात्र ऐसा या भारतीय उपमहाद्वीप एक ऐसा क्षेत्र है पूरे विश्व में जहां इस्लाम एक जातीय पद सोपानिक संरचना में बटा हुआ। इस्लाम पूरी तरह समतावादी समाज है, लेकिन यहां अगर भारतीय उपमहाद्वीप में देखेंगे तो वो उच्च वर्ग और निम्न वर्ग में बटा हुआ है। वहां अगर आप देखें तो आपको उच्च वर्ग को कहते हैं अशरफ, खान, सैयद, ये सब अशरफ में आते हैं। दूसरा आ जाते हैं अजलाफ, जो निम्न वर्ग हैं, मध्य वर्ग हैं, और अर्जल जो निम्न वर्ग आते हैं।
ये अशराफ लोग जो हैं ये मानते हैं कि इनकी जो जड़ें हैं वो अरब से हैं, तुर्क से हैं, मध्य एशिया से हैं, और ये उच्च कुलीन वर्ग के लोग हैं और ये मूल रूप से इस्लाम के मानने वाले लोग हैं, ये कन्वर्टेड लोग नहीं हैं। इसलिए अशराफ लोग भारत में अजलाफ और अर्जल से विवाह नहीं करते। मैंने कहा दुनिया में इस्लाम समतावादी समाज की बात करता है, पर यहां पर इस्लाम जो है वो समतावाद की बात नहीं करता। और ये अजलाफ और अर्जल लोग जो हैं वो मुख्यतः कन्वर्टेड लोग हैं। तो प्रारंभ से अशरफ लोगों का मानना था, विशेषकर जब मुगल साम्राज्य का पतन हुआ तो 18वीं सदी में हाजी शरीयतुल्लाह जैसे लोगों ने एक विचार दिया कि भारत में इस्लाम को जिंदा रहने के लिए दो चीजें चाहिए। पहला तो चाहिए राजनीतिक सत्ता, यानी सत्ता उनके हाथ में रहे तभी लोग इस्लाम को मानेंगे, और दूसरा चाहिए राजनीतिक संरक्षण, यानी धर्म को संरक्षण मिले तभी ये बात हो पाएगी। अब आप बताइए, अंग्रेजों के समय न सत्ता था न संरक्षण था, और अंग्रेजों के जाने के बाद जब भारत में लोकतंत्र के नाम पर हिंदुओं का शासन आएगा तो फिर से ऐसी उम्मीद थी कि न सत्ता रहेगा न संरक्षण रहेगा। इसी आधार पर मुस्लिम कुलीन वर्ग ने मुस्लिम लीग का गठन किया और ये कहा कि बहुमत की के नाम पर जो लोकतंत्र आने वाला है उससे इस्लाम और इस्लाम की पहचान खतरे में आ जाएगी, इसलिए इस्लाम को एक स्वतंत्र देश मिलना चाहिए। और यहीं से पाकिस्तान की संकल्पना क्या होती है, विकसित होती है। लेकिन जब देश आजाद हुआ तो ये फिर प्रश्न आया, क्योंकि भारत में बहुत से मुस्लिम रह गए थे, तो जो पाकिस्तान चले गए वहां तो राजनीतिक सत्ता भी मिल गई, राजनीतिक संरक्षण भी मिल गया, क्योंकि इस्लाम वहां का एक राज्य, मतलब राज्य का अपना धर्म बन गया। भारत में जो लोग इस्लाम के मानने वाले लोग हैं कैसे सुरक्षित रहेंगे? तो उनसे कहा गया कि राजनीतिक सत्ता भले न रहे, संघवाद में कई जगह सत्ता भी मिल जाएगी, लेकिन संरक्षण आपको दिया जाएगा। और वहां से संकल्पना भारत में धर्मनिरपेक्षता की क्या हुई, विकसित हुई। याद रखिएगा, भारत 1950 में धर्मनिरपेक्ष राज्य बना। धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब क्या है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, राज्य सभी धर्म के लोगों के साथ समान व्यवहार करेगा और धार्मिक आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा। पर भारत धर्मनिरपेक्ष समाज नहीं बना। ऐसा समाज जहां धार्मिक आधार पर सहिष्णुता हो, संवाद हो, समायोजन हो, एक दूसरे की भावनाओं का आदर हो और मिलजुल कर एक कंपोजिट सोसाइटी जिसको गंगा यमुना की तहजीब कहते हैं, वो नहीं दिखी। क्योंकि 1947 में पाकिस्तान एक देश नहीं बना था, इसने दो कौमों के बीच में एक अस्थायी दीवार क्या कर दी थी, बना दी थी। तो कांग्रेस ने धर्मनिरपेक्षता के नाम पर एक वोट बैंक की तरह मुस्लिम अल्पसंख्यकों को इस्तेमाल करना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। यह भी याद रखिएगा, कि ये मत समझिएगा कि उन्होंने हिंदू कार्ड का इस्तेमाल नहीं किया। 1948 में जब अयोध्या में पहला उपचुनाव हुआ तो कांग्रेस ने पहली बार राम मंदिर का प्रयोग किया था हिंदू कार्ड के रूप में। आचार्य नरेंद्र जो समाजवादी नेता थे, उनको हराने के लिए गोविंद वल्लभ पंत, जो उस समय नेहरू जी के बहुत खास थे, उन्होंने आचार्य नरेंद्र देव पर हिंदू विरोधी होने का आरोप लगाया, राम का विरोधी होने पर आरोप लगाया और उनके खिलाफ बाबा राघव दास को खड़ा किया, जो मुख्यतः हिंदू राम मंदिर आंदोलन के सबसे बड़े नेताओं के रूप में माने जाते। तो राजनीति क्या करती है, सहारा लेती है कि अपना वोट बैंक का आधार कैसे बनाया जाए, उससे किसी का कोई पर्टिकुलर लेना देना नहीं है। आडवाणी ने राम मंदिर आंदोलन इसलिए नहीं शुरू किया था कि उनको कोई हिंदुओं से लेना देना था। चूंकि उस समय आरक्षण की राजनीति शुरू हो गई थी वीपी सिंह के द्वारा और सवर्ण विरोध कर रहे थे और वीपी सिंह का समर्थन भाजपा कर रही थी, तो आडवाणी को लगा कि इससे तो हमारा वोट बैंक क्या होगा, खिसक जाएगा। तो उन्होंने रथ यात्रा शुरू कर दी कि रथ यात्रा के नाम पर अगर उनकी सरकार वहां पर गिर भी जाएगी तो वो शहीद हो जाएंगे और ऐसे में वो राम मंदिर के नाम पर एक बड़ा आंदोलन फ्यूचर में खड़ा करके सत्ता प्राप्त कर लेंगे। तो भारत में धर्मनिरपेक्ष समाज नहीं है, धार्मिक समाज है जिसमें धर्मनिरपेक्षता का चोला पहन के जब एक सत्ता में कोई व्यक्ति अपनी दल को जिताने की कोशिश करेगा तो उसका एंटीडोट क्रिएट होगा और वो ये कहेगा कि तुष्टीकरण की राजनीति हो रही है और वो अपने लिए आधार खींचना क्या कर देगा, शुरू कर देगा। ये प्रक्रिया चल रही थी। हम लोग बात कर रहे हैं आज की, और अगर हम आज की बात करें तो जरा समझिए बात को। इस समय आसाम, वेस्ट बंगाल, बिहार, यूपी, ये भारत के चार ऐसे राज्य हैं जहां पर 18 से लेकर 25% तक मुस्लिम हैं और कई ऐसी संसदीय सीटें हैं, विधानसभा की सीटें हैं जहां ये बहुसंख्यक हैं और कुल मिलाकर 175 संसदीय सीटें लगभग लगभग यहां से आपको देखने को क्या होंगी, मिलेंगी। वेस्ट बंगाल में 40 हैं, बिहार में भी लगभग इतनी की ही हैं, असम में 14 हैं, तो लगभग लगभग 175 सीटों के आसपास हैं। और इनमें कांग्रेस की हिस्सेदारी 7 या 8 है। और आपको पता है कि अगर भारत पर सत्ता प्राप्त करना है तो इन 175 सीटों पर अपना आधार मजबूत करना बहुत ही क्या है, जरूरी है।
ये कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि कहा जाता है डीएमबी, दलित, मुस्लिम और ब्राह्मण, ये कांग्रेस का मूल आधार रहा है, मूल वोट बैंक रहा है। और ये खिसका, विशेषकर यूपी जैसे बड़े राज्यों में, बिहार जैसे राज्यों में मुस्लिम खिसक कर सपा में चला गया या बिहार में आरजेडी के पास चला गया, तो एक बड़ा वोट बैंक इनसे खिसक गया। दूसरी तरफ ब्राह्मण जो था वो सवर्ण के नाम पर भाजपा में चला गया और दलित के नाम पर यूपी जैसे राज्यों में मायावती ने अपना उस पर क्लेम कर दिया। तो इन राज्यों में खिसक गया आधार, और वहां पर कम्युनिस्टों ने और तृणमूल कांग्रेस ने क्या किया कि उनका वोट बैंक पूरी तरह खिसका दिया। तो ये बात कांग्रेस भी जानती है कि जब तक इन राज्यों में अपनी पहुंच नहीं बनाएगी तब तक उसका आधार बढ़ने वाला नहीं है। अब इन राज्यों में कैसे पहुंच बनाए, ये बड़ा मुद्दा है। इस समय कांग्रेस बिहार, वहां पर मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में सरकार, पंजाब में सरकार बनाएगी तो उसका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। और एक चीज और याद रखिएगा, आप पंजाब, कई लोग कहते हैं कि पंजाब में क्यों नहीं हो रहा है हिंसक आंदोलन, तो पंजाब, हरियाणा, एमपी, राजस्थान, ये वो राज्य हैं जहां पर मुस्लिम आबादी सात परसेंट से क्या है, कम है। जहां सात परसेंट है वहां हिंदू मुस्लिम कभी मुद्दा ही नहीं बन पाएगा, और जहां हिंदू मुस्लिम मुद्दा नहीं बन पाएगा वहां पर इस तरह के मुद्दों को प्रपोगेट करना संभव भी नहीं है, और न मुस्लिम इतनी आबादी में है कि इन राज्यों में विरोध क्या कर सकें, कर सकें। तो जाहिर बात है कि कांग्रेस ने उन राज्यों को चुना है जहां पर उनका वोट बैंक अब तक नहीं है और वो ट्रेडिशनल वोट बैंक उनका रहा है। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम एक आधार बन गया, क्योंकि याद रखिएगा 2022 में सेमीफाइनल खेला जाने वाला है, यूपी में लोकसभा, बिहार विधानसभा के चुनाव होंगे और वहां उम्मीद है कि प्रियंका जी उसका चेहरा होंगी मुख्यमंत्री पद का। और यूपी में आपको याद होगा कि सपा और बसपा की जड़ें बहुत कमजोर हो रही हैं। अगर सपा के माई वोट से मुस्लिम निकल जाए तो क्या बचेगा, केवल यादव। और दलित वोट निकल जाए कहां से, मायावती जी के बसपा से, और जैसा उनकी स्थिति है इस समय, इससे बहुत तेजी से खिसक भी रहा है। अगर ये मुस्लिम दलित मिलकर कहीं ना कहीं किसके साथ आ जाए, कांग्रेस के साथ, और कांग्रेस फिर क्या करे, पूरे उत्तर प्रदेश की जगहों पर ब्राह्मणों को, विशेषकर अवध क्षेत्र जो है वहां पर मुख्य विवाद हिंदू मुस्लिम से ज्यादा ब्राह्मण बनाम राजपूत का विवाद है। और अगर ये दिखाया जाए कि जो अजय सिंह बिष्ट यानी योगी हैं वो राजपूत हैं, भाजपा राजपूतों की पार्टी है, भाजपा राजपूतों को समर्थन देती है और ब्राह्मणों को टिकट दिया जाए, मुस्लिम तो वैसे ही टैक्टिकल वोटिंग करता है। टैक्टिकल वोटिंग का क्या मतलब होता है? टैक्टिकल वोटिंग का मतलब है कि जो बीजेपी को हराएगा उसी को हम क्या करेंगे, वो अपना वोट देंगे। तो ब्राह्मण, मुस्लिम और दलित, और दलित के लिए हम क्या करें, हम चंद्रशेखर जो सहारनपुर के भीम आर्मी के नेता हैं उनको अपना लीडर बना दें। तो अगर लीडर बना दें तो ये दलित मुस्लिम ब्राह्मण का जो पुराना गठबंधन है वो पुराना गठबंधन इनको क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। ये तो कांग्रेस इस रणनीतिक आधार में अपने लिए स्पेस तलाश रही है, इसलिए वो नागरिकता संशोधन अधिनियम को चाहती है कि ये मुद्दा बना रहे। और ये मुद्दा इसलिए भी है क्योंकि उधर अशरफ लोगों को क्या लग रहा है मुस्लिमों में कि कश्मीर में नहीं बोले, ट्रिपल तलाक में नहीं बोले, और अगर अब भी नहीं बोलेंगे तो nrc के नाम पर हमारे लिए स्थिति और भी खराब हो जाएगी। तो इस्लाम को खतरा मानकर उनके लिए भी करो या मरो का प्रश्न है, इसलिए दोनों के हित क्या हो जाएंगे, कामन। और जब दोनों के हित कामन होंगे तो क्या होगा? उत्तर प्रदेश में सपा संघर्ष कर रही है, उसके नेता संघर्ष कर रहे हैं कि ये जो नागरिकता विरोधी आंदोलन है उसमें उनकी भूमिका ज्यादा बन जाए, जिससे उनका वोट बैंक इंटैक्ट रहे। और ममता दीदी पूरी कोशिश कर रही हैं आक्रामक अभियान चलाकर कि उनका भी वोट बैंक क्या रहे, इंटैक्ट रहे। और दिल्ली में कौन कोशिश कर रहा है? आप। ऐसे में कांग्रेस के पास एक और विकल्प बनता है, भले ममता दीदी इंटैक्ट रखें वोट, लेकिन धर्मनिरपेक्षता के नाम पर उन पर दबाव डाला जा सकता है कि 2024 के चुनाव में वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के पक्ष में क्या हो, खड़े हो। और सपा पर दबाव डाला जा सकता है कि अगर तुम अकेले लड़ोगे तो तुम, तुम वोट डिवाइड करोगे और इसलिए तुम हमारे अधीन लड़ो, हमारे बराबर न लड़ो। यह है अल्पसंख्यकों की राजनीति के इर्द गिर्द। और बीजेपी की राजनीति जरा समझिए, बीजेपी को किसी भी कीमत पर, और याद रखिएगा हिंदुओं में सवर्ण है, ओबीसी है और दलित, ये सवर्ण बीजेपी का मूल वोट बैंक है, लेकिन वो हिंदुत्व के नाम पर इन्हें अपने साथ क्या करना चाहती है, जोड़ना चाहती है। तो जितना सड़कों पर प्रदर्शन हो रहा है, जितनी सड़कों पर मुस्लिम आबादी दिखेगी और मीडिया के द्वारा दिखाई जाएगी, ये मोबिलाइजेशन हिंदुत्व का कम होगा कि बढ़ेगा? बढ़ेगा। और इस पूरी प्रक्रिया में बीजेपी तो नेचुरल गेनर है, जितना विरोध करोगे, जितना ईटा पत्थर चलाओगे, उसका वोट बैंक अपने आप ही क्या होगा।
अब देखिए, हिंदू बहुसंख्यक समाज की एक और भी सोच है। अगर आप हिंदू बहुसंख्यक समाज का नज़रिया समझें तो उनको क्या लगता है कि पूरी दुनिया में वो अल्पसंख्यक हैं, पर केवल भारत में वो बहुसंख्यक हैं। वो नेपाल को ऐसा नहीं मानते कि हमसे अलग हैं। तो उनको लगता है कि मुस्लिम जो हैं वो जनसंख्या बढ़ा रहे हैं, और जनसंख्या बढ़ा रहे हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि वो भारत में भी अल्पसंख्यक बन जाएं। इसलिए जनसंख्या को लेकर बहुत संवेदनशील हो जाते हैं। जबकि आपको पता है जनसंख्या का किसी धर्म से लेना देना नहीं है। अगर शिक्षा है, जैसे केरल में मुस्लिमों की जनसंख्या वृद्धि दर यूपी बिहार के हिंदुओं से हो सकता है कम हो, पर यह नज़रिया एक नरेशन बन गया है उनके अंदर, कहीं ना कहीं उनके अंदर विचार है कि मुस्लिम जनसंख्या बढ़ा रहे हैं इसलिए कि वो भारत में हिंदुओं को क्या कर दें, अल्पसंख्यक कर दें। और फिर उनको लगता है कि अगर दुनिया में कोई मुस्लिम प्रताड़ित है इस्लाम के कारण तो उसे भारत में जगह मिलनी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं पाक मुस्लिमों के लिए बहुत से देश हैं, हिंदुओं के लिए देश कौन है, भारत। इसलिए नागरिकता संशोधन अधिनियम में अगर बीजेपी सरकार ये कहेगी कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के प्रताड़ित हिंदू भारत में नागरिकता प्राप्त करना चाहें तो हम देंगे, तो हो सकता है बहुसंख्यक समाज उनको समर्थन करना शुरू कर दे। जब आप याद कीजिए नब्बे के दशक में अटल और आडवाणी की जोड़ी थी, तो अटल जी लिबरल फेस थे, आडवाणी को कट्टर फेस माना जाता। 2000 के बाद अगर आप देखेंगे, 2002 गोधरा के बाद, तो मोदी और आडवाणी की जोड़ी में मोदी जो हैं वो कट्टर फेस हैं और आडवाणी क्या है, लिबरल फेस। और 2024 में चुनाव होना है, माना जा रहा है कि मोदी जी अब चुनाव नहीं लड़ेंगे। उन्होंने तो कई जगह मीटिंगों में सांसदों को कहा भी है कि भाई अब अपने नाम पर तुम्हें चुनाव लड़ो। तो मोदी और शाह की जोड़ी में कट्टर हिंदुत्व का फेस अब कौन बनना चाहिए 2024 में? शाह बनने चाहिए। और अगर शाह ने 370 खत्म कर दिया, ट्रिपल तलाक खत्म कर दिया, अभी वो क्या कर खत्म करने जा रहे हैं, caa के आधार पर काम कर रहे हैं, अभी वो कह रहे हैं हम कॉमन सिविल कोड लाएंगे, अभी कह रहे हैं हम nrc लाएंगे, तो नया हिंदुत्व का फेस कौन बनेगा? अमित शाह। और शायद, मैं कोई राजनीतिक विशेषज्ञ नहीं हूं, शायद 2024 में जो नया फेस बनेगा बीजेपी का वो कौन बनेगा? अमित शाह। तो बीजेपी इसमें गेनर है, कांग्रेस उस वैक्यूम को जो खाली हुआ है इन राज्यों में उसे भरने की क्या कर रही है, कोशिश कर रही है। और छोटे-छोटे दल अपने लिए स्पेस तलाश रहे हैं और उसकी रणभूमि बनने वाली है यूपी का चुनाव, आने वाले समय में बिहार का चुनाव और आने वाले समय में 2024 में भारत का चुनाव। ये अब बड़े मुद्दे के रूप में दिखाई देने वाला है।